कम तेल में बना और वो भी आलू से बना नाश्ता किसको नहीं पसंद आएगा, सभी को पसंद आएगा। बच्चे और बड़े सभी को आलू बहुत ही पसंद आती है। इसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम तेल और कम समय में बन करके तैयार हो जाता है। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, पसंद है तो लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मिक्सिंग बाउल में एक कप हम बेसन ले लेते हैं और बेसन में हम आटा डाल देते हैं। ये चावल का आटा है। चावल के आटा डालने से यह होता है कि क्रिस्पी बन करके तैयार होता है। इन दोनों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके एक अच्छा सा घोल बना लेते हैं। अच्छे से इसे फेंटेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके, नहीं तो ज़्यादा पानी डाल देने पर इसमें गुठलियाँ पड़ जाती है और अच्छे से फेंटा भी नहीं पाता है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके अच्छे से फेंट लेते हैं। इसे हमने अच्छे से घोल लिया है, आप देख सकते हैं। एक चम्मच की सहायता से इसे बिल्कुल इस तरीके से गिराने पर ये अच्छे से गिरता है। तो हमें बिल्कुल ऐसा ही घोल चाहिए। यहाँ पर हमने कच्चा आलू लिया है जिसे हमने छील लिया है, छील करके धो लिए हैं। और यहाँ पर हमने चिप्स काटने वाला कटर लिया है, जिस पर हम चिप्स काटते हैं उसी पर हम आलू को इस तरीके से कट करेंगे। आलू जितना छोटा रहेगा उतना ही अच्छा रहता है। तो सभी को हमने काट लिया है। अब इसे हम दो से तीन पानी से अच्छे से धो लेते हैं ताकि जो आलू का स्टार्च है वो निकल जाए। चिप्स कटर पर काटने पर आलू जो है बहुत ही पतला कट कट के तैयार होता है। इन सभी आलूओं को हमने धो करके तैयार कर लिया है। अब आती है बेसन की बारी। जो हमने बेसन का घोल तैयार किया था उसमें हम कुछ सामग्री डाल देते हैं। तो सबसे पहले हम अजवाइन डालेंगे। तो अजवाइन को हाथों से मसल करके डालने पर टेस्ट और खुशबू बहुत ही अच्छा आता है और अजवाइन पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, डाइजेशन में भी काम करता है। कलर के लिए इसमें हम हल्दी का पाउडर डाल देते हैं, काली मिर्च पाउडर डाल देते हैं, तीखापन का भी काम करता है। जीरा पाउडर डाल देते हैं और टेस्ट के हिसाब से इसमें हम नमक डाल देते हैं और इसमें हम काला नमक भी डाल देते हैं, इससे फ्लेवर काफ़ी अच्छा आता है। अब इसमें हम चिली फ्लेक्स डाल देते हैं, आप चाहे तो चिल्ली का पाउडर भी डाल सकते हैं। हींग डाल देते हैं, उससे भी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। खट्टेपन के लिए यहाँ पर हमने एक नींबू को निचोड़ करके उसके रस निकाल लिए हैं, उसे भी हम डाल देते हैं। बारीक कटे हुए धनिया की पत्ती डाल देते हैं, इसे मिक्स कर लेते हैं। इसमें एक सामग्री और है जो ऑप्शनल है, डाल भी सकते हैं नहीं भी, और वो है प्याज। बारीक कटे हुए प्याज हम डाल देते हैं, एक मैंने काटा है।
प्याज को डालने के बाद इन सभी को अच्छे से हम मिला लेंगे। तो ये हमारा घोल बन करके तैयार हो गया है। अब हम एक तवा को गरम कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक तवा लिया है और थोड़ा सा हम इस पर तेल डाल देते हैं और तेल को इसे हम फैला देते हैं। कम तेल में बनाएंगे, बहुत ही हेल्दी रहेगा। तो सभी को फैलाने के बाद तेल भी गर्म हो गया है। तवे पर अब हम जो चिप्स कटर से आलू हमने काट करके धो करके तैयार किया था, उसे इस तरीके से हम एक एक करके रख देते हैं। चिप्स कटर से आलू को काटे हैं तो बहुत ही पतला पतला कटाया है। अगर आप चाकू से काटते हैं तो ये थोड़ा मोटा हो जाता है और बहुत ही टाइम लगता है। इस आलू को आप उबाल के भी बना सकते हैं और पतला पतला काट करके इस तरीके से तवे पर सेक सकते हैं। उससे भी ये नाश्ता बहुत ही जल्दी बन करके तैयार होता है। आलू को उबाल करके ठंडा करने में थोड़ा टाइम लग जाता है, तो उससे अच्छा ये है कि चिप्स कटर पर इसे काट करके हम तुरंत इसे बनाना शुरू कर देते हैं। तो जो हमने बेसन का घोल तैयार किया था मसालों के साथ, उसे हम इस पर डाल देते हैं। एक एक चम्मच डाल देते हैं, बड़ा वाला चम्मच है। एक तरफ से सिक जाता है तो ऊपर से हम इस पर हम थोड़ा थोड़ा तेल डाल देते हैं ताकि पलटने के बाद ये नीचे से भी अच्छे से सिक जाए। सभी पर हमने तेल अच्छे से डाल दिया है और एक तरफ से आप देख सकते हैं कि अच्छे से ये सिक गया है, तो इसे हम दूसरे साइड से भी पलट करके सेक लेते हैं। अलट पलट करके दोनों साइड से अच्छे से हम लाल कलर हो जाता है तो इसे सेक करके हम निकाल लेंगे। दोनों साइड से अच्छे से सेक गया है और कलर भी काफ़ी अच्छा आया है। तो अब हम इसे चेक करेंगे कि आलू पका है या नहीं पका है। तो इसे हम हाथों से मैश करेंगे। ये काफ़ी गर्म है तो आप देख सकते हैं कि हाथों से मैश करने पर अच्छे से ये मैश हो जा रहा है। तो अच्छे से आलू जो है पक गया है। अब इन सभी को निकाल लेते हैं प्लेट में। बाकी जो आलू बचा हुआ है उसे भी हम तवे पर डाल देते हैं तेल डाल करके, और जो घोल बचा हुआ है उसे भी हम इस पर डाल करके दोनों को उलट पलट करके सेक लेते हैं। इन सभी को निकाल लेते हैं। कम तेल में बना है तो हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और बनाने में बहुत ही समय कम लगता है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में आप हमें ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर करने के साथ साथ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।